अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आई वापस आ गई हूँ और इस बार मैं थोड़ा सा डिफरेंट जॉनरा लेके आई हूँ जो है रोमांटिक पोइट्री। और रोमांटिक पोइट्री में जैसे कि हम जानते हैं कि William Wordsworth जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट या फेमस नेम है उनका और बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है उनकी रोमांटिक एज में। इसलिए हम अगर उनको डिटेल में तो वैसे हर कोई जानता होता है, लेकिन उसको थोड़ा सा और डिटेल में अगर हम पढ़ें तो इसकी नेक्स्ट हमें इसके राइटिंग स्टाइल्स, इसके वर्क्स, इसके और डिस्क्रिप्शन हमें मिल सकती है। तो सबसे पहले मैं शुरू करती हूँ कि ये रोमांटिक पोइट है, जैसे कि रोमांटिक एज से इनका ताल्लुक है, इसलिए इनकी बर्थ डेट, बर्थ सन है 1770। इन्फ्लुएंस्ड हुए थे ये फ्रेंच रेवोल्यूशन से। कोई भी राइटर अगर कोई काम करता है तो वो बेसिकली किसी ना किसी चीज़ से इन्फ्लुएंस्ड होकर करता है। तो इन्फ्लुएंस यानी किसी उसका इम्पैक्ट पड़ता है उसके ऊपर। अब मैं आपको नेक्स्ट इसका राइटिंग स्टाइल बताते हुए बताऊंगी कि कैसे फ्रेंच रेवोल्यूशन का इस पर एस्पेक्ट था, यानी कैसे इम्पैक्ट पड़ा हुआ था इसका। पोइट लॉरियट का इनको खिताब मिला था 1843 में। अब पोइट लॉरियट कौन होते हैं? पोइट लॉरियट वो होते हैं जैसे कौमी नेशनल पोइट कहा जाए जिनको, और वह जैसे हमारे पाकिस्तान में अल्लामा इकबाल को कौमी शायर कहा जाता है, वैसे ही जो उनसा है इनको भी पोइट लॉरियट का ख़िताब मिला था। इनकी ज़िंदगी में सबसे इम्पॉर्टेंट जो हिस्सा है वो एस टी कॉलरिज का रहा है, जो इनके दोस्त थे, जो इनके साथ बहुत अरसा रहे और उनके साथ मिलकर इन्होंने अपना सबसे पायनियर वर्क जो सा है रोमांटिक एज में किया था या या पूरे लिटरेचर में लिखा था। इनकी डेथ हुई थी 1850 में। अगर हम इनके वर्क्स की तरफ आएँ तो इन्होंने सबसे पहला लिरिकल बैलेड लिखा था 1798 में एस टी कॉलरिज के साथ। आप ये समझ लें कि ये एक अटैम्प्ट था जो किया गया था इन दोनों की तरफ से, ताकि देखा जाए कि अगर एक नई चीज़ सोसाइटी में आ, की जाती है, रिप्रेजेंट की जाती है, तो उसको एक्सेप्टेंस मिलती है कि नहीं। जैसे कि हम जानते हैं कि कोई भी कोई भी एज या कोई भी मूवमेंट ऐसे नहीं आती, उसके आने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और उसको बहुत से लोग काम करते हैं करते हैं करते हैं और उसके बाद जाके वो एक ऐसा पॉइंट आता है जहाँ पे वो, वो एक पॉइंट मिल जाता है उसको, या एक मूवमेंट बन जाती है, एज बन जाती है, या वो टर्म जो है वो कॉइंड हो जाती है। वैसे ही इनके काम तो पहले भी बहुत हो रहे थे, रोमांटिक का एक नया जॉनरा लाया जा रहा था, सब कुछ हो रहा था, लेकिन लिरिकल बैलेड जो था वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है रोमांटिक एज में। तो इन्होंने इसके फोर एडिशंस थे। इसकी पहले पहली जो एडिशन था उसमें प्रीफेस नहीं था, और लिरिकल बैलेड में William Wordsworth ने अपनी ही सबसे इंपॉर्टेंट और फेमस पोएम टिंटर्न अबे इंक्लूड की थी। उसके बाद इनका नेक्स्ट वर्क था the prelude 1794, the excursion 1814। इनकी ऑड्स में जो आज तक हम सिलेबस में पढ़ती हैं वो है ode on intimation of immortality. आगे कंटिन्यू करें तो नाम है from recollection of early childhood.
और ये 1804 में लिखी गई थी। अच्छा, अगर हम इसके राइटिंग स्टाइल के बारे में बात करें या इसको कहा क्या जाता है तो William Wordsworth का नाम कहा, अगर हम किसी भी चीज़ को सर्च करें तो हम देखते हैं William Wordsworth as a poet of nature. तो पोइट ऑफ नेचर क्यों कहा जाता है, इसके ऐसे क्या एस्पेक्ट्स थे इसकी पोइट्री में जिसकी वजह से इसको पोइट ऑफ नेचर कहा जाता है और इसको नेचर के सबसे ज़्यादा करीब माना जाता है, क्योंकि ये नेचर को बहुत खूबसूरती के साथ रिप्रेजेंट करता है। इसके चार पॉइंट, चार कह सकते हैं डिफ्रेंशिएट किया गया है इसके कामों को मैंने। कलर, ब्यूटी और अपीयरेंस। नेचर को कलर, ब्यूटी और अपीयरेंस, जैसे हम एक, अगर कोई राइटर एक वुमेन पे लिखता है तो वो उसकी ब्यूटी, उसके कलर और उसके अपीयरेंस को देख के उसकी एडमायरेशन करता है। वैसे ही William Wordsworth जो है नेचर को एडमायर करता है through colour, beauty and appearance. Secondly, उसका मानना है कि नेचर बहुत क्वाइट है, वो वाइल्ड नहीं है। हम उसको जितने प्यार से रखेंगे वो उतने ही प्यार से हमारे साथ रहेगी, हम जितना उसको नुकसान पहुंचाएंगे वो उतनी ही वाइल्ड हमारे साथ होगी। हम देखते हैं जैसे हम ट्रीज़ की कटिंग करते हैं, जंगलात ख़त्म करें, उसका इन, इन रिटर्न इम्पैक्ट क्या हमारा पड़ रहा है, हमारी ग्लोबलाइजेशन जो है वो ज़्यादा, ओजोन लेयर ख़त्म हो रही है। तो नेचर जो है कहीं ना कहीं इन रिटर्न हमें आगे से अगर हम वाइल्ड हों तो फिर वो वाइल्ड होती है, वैसे तो वो बहुत क्वाइट है। वो नेचर को ऐसा लिविंग सोल मानता है, वो ये नहीं कहता कि जो से बेजान चीज़ें, नेचर एक बेजान चीज़ उसके लिए नहीं थी, उसके लिए नेचर लिविंग सोल थी और इसको एक पैंथीज़म भी कहा जाता है। वैसे अगर हम इसकी ऑपोजिशन में देखें तो इसकी ऑपोजिशन में पोप जो है वो सब्जेक्टिविटी, नेचर को ऐसा सब्जेक्टिविज्म देखता था। अगर हम इसके नेक्स्ट पॉइंट को देखें तो टीचर टू मैनकाइंड, यानी एक सबक देता है नेचर को, नेचर जो है वो इंसानियत को सबक देता है कि कैसे खामोशी और सुकून और पुरसुकून ज़िंदगी होनी चाहिए, कैसे हम जो है इसको और ज़्यादा खूबसूरत बना सकते हैं अपनी ज़िंदगी को। अगर हम नेक्स्ट पॉइंट्स अगर और डिस्कस करें डिटेल में पॉइंट ऑफ नेचर को, तो वो कंसीडर करते थे, William Wordsworth कंसीडर करते थे कि नेचर जो है वो एज अ हीलर रिप्रेजेंट किया जाता है इंसान को, वो हील करता है। अगर हम कभी बहुत दुखी होते हैं या बहुत ज़्यादा हम आ, हम पे इम्पेक्ट होता है किसी चीज़ का या बहुत ज़्यादा हम पे किसी का असर होता है, तो हम क्या करते हैं, हम खामोशी से एक जगह जाके बैठ जाते हैं, हम नेचर के ज़्यादा करीब हो जाते हैं। तो नेचर कहीं ना कहीं हमें हील ही करता है, हमें इस चीज़ में प्रिपेयर करता है ताकि हम हर चीज़ को फेस कर सकें। इसलिए इसको कहता है William Wordsworth अपने according in point of view of William Wordsworth, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू में नेचर नेवर डिचेस, कभी नेचर धोखा नहीं दे सकती। वैसे वो एक पॉजिटिविज्म जो है वो इम्पैक्ट रखता है अपनी पूरी पोइट्री के अंदर। वैसे इसको पोइट ऑफ नेचर के अलावा पोइट ऑफ मैन भी कहा जाता है, पोइट ऑफ विलेजहुड भी कहा जाता है, क्योंकि ये विलेज की जो सी रिप्रेजेंटेशन है वो बहुत अच्छे से करता है। और विलेज जो सा है एक, अगर हम कह सकें कि वो उसका बेसिकली, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि मैं फ्रेंच रेवोल्यूशन के अंदर आपको बताऊंगी कि कैसे फ्रेंच रेवोल्यूशन जो सा है वो इतना इम्पैक्टफुल था। वो इसलिए इम्पैक्टफुल था क्योंकि जब फ्रेंच रेवोल्यूशन आई तो सिटीज़ की तरफ सब आने लग गए और जो उनसी गांव और देहात थे, विलेज था, उसकी इंपॉर्टेंस कम हो गई, प्योरिटी कम हो गई, इंडस्ट्रियलाइजेशन ज़्यादा हो गई और इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से जो एक प्योर नेचर थी वो उससे सब दूर हो गए। इस वजह से वो विलेज के ऊपर ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता था, वो देहात की तरफ ज़्यादा ध्यान देता था और देहात के ऊपर वो कह, वो अपना जो एक एस्पेक्ट है वो कहता था कि हमें वापस जाना चाहिए नेचर की तरफ। जैसे कि पोइट ऑफ चाइल्ड भी था तो उसका सबसे बेसिक जो सा इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो था रिटर्न टू नेचर, क्योंकि अभी भी बहुत वक्त नहीं गुजरा, हम नेचर की तरफ वापस जा सकते हैं और नेचर हमें एक्सेप्ट भी करेगी। Thank you so much, आज के लिए इतना ही।